हेलो नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है। मेरे प्यारे साथियों, आज हम लोग झारखंड का परिचय को देखते हैं। आज हम लोग पूरा झारखंड को डिटेल में समझते हैं और टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन को डिस्कशन करते हैं। और ये क्वेश्चंस झारखंड के किसी भी एग्जाम में बहुत कामगार साबित होने वाला है। जैसे कि अभी हाल ही में jpsc का एग्ज़ाम होने वाला है और बहुत सारे एग्ज़ाम हैं जो झारखंड के एग्ज़ाम हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है झारखंड एग्ज़ाम के लिए। और ऐसे भी अगर झारखंड एग्ज़ाम की बात ना करें, अगर कोई बड़े एग्ज़ाम की बात करें जो पूरे भारतवर्ष में कंडक्ट करवाया जाता है, तो उसके लिए भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ऐसा बहुत सारा क्वेश्चन है जो झारखंड से आता है। तो आज हम लोग झारखंड के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन को देखते हैं। तो देखिए, सबसे पहला हम लोग अगर बात करते हैं पहला क्वेश्चन, तो झारखंड राज्य का गठन कब हुआ? तो झारखंड राज्य का गठन पंद्रह नवंबर दो हज़ार को झारखंड राज्य का गठन हुआ। दूसरा क्वेश्चन कि झारखंड भारत का कौन सा राज्य बना? तो झारखंड जो है भारत का अट्ठाईसवां राज्य बना। तीसरा क्वेश्चन कि झारखंड किस राज्य से कट कर बना है? तो झारखंड जो है बिहार से कट करके अलग होकर के बना है। अगला क्वेश्चन कि झारखंड की राजधानी कहाँ है? तो झारखंड की राजधानी रांची में है। अगला क्वेश्चन, झारखंड की उपराजधानी कहाँ है? तो झारखंड की उपराजधानी दुमका में है। और अगला क्वेश्चन कि झारखंड की औद्योगिक राजधानी कहाँ है? तो झारखंड की औद्योगिक राजधानी जमशेदपुर है। अगला क्वेश्चन, झारखंड का उच्च न्यायालय कहाँ अवस्थित है? तो जो झारखंड का हाईकोर्ट है, उच्च न्यायालय, यह रांची में स्थित है। अगला क्वेश्चन कि रांची उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई, यानी रांची हाईकोर्ट जो बना ये कब बना? तो रांची हाईकोर्ट दो हज़ार ईस्वी में बना, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि बिहार के कितने प्रतिशत भूभाग को झारखंड राज्य का निर्माण किया गया, यानी बिहार का पैंतालीस पॉइंट अस्सी प्रतिशत भूभाग को अलग करके झारखंड राज्य बनाया गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि झारखंड का राजकीय दिवस कब है? तो जो झारखंड का राजकीय दिवस है ये पंद्रह नवंबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है, ठीक है। तो मेरे प्यारे साथियों, अगर आप लोगों को हमारा यह वीडियो अच्छा लग रहा है, कुछ सीखने को मिल रहा है, तो हमारे इस चैनल को आप लोग लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और एक कमेंट ज़रूर करें। आप लोगों को जैसा भी लग रहा है एक कमेंट ज़रूर करें और अपना राय दें, ठीक है। मेरे प्यारे साथियों, अगला क्वेश्चन देखिए, झारखंड का राजकीय पक्षी कौन सा है? तो झारखंड का राजकीय पक्षी कोयल है। अगला क्वेश्चन, झारखंड का राजकीय पशु कौन सा है? तो झारखंड का राजकीय पशु हाथी है। अगला क्वेश्चन, झारखंड का राजकीय पुष्प कौन सा है? तो झारखंड का राजकीय पुष्प पलाश है। अगला क्वेश्चन, झारखंड की राजकीय भाषा कौन सी है? तो झारखंड की राजकीय भाषा हिंदी है। अगला क्वेश्चन, झारखंड के राजकीय वृक्ष कौन सा है? तो झारखंड का राजकीय वृक्ष साल है। अगला क्वेश्चन, झारखंड की द्वितीय राजकीय भाषा कौन सी है? यानी पहला में तो राजकीय भाषा में हिंदी आता है, लेकिन दूसरा राजकीय भाषा उर्दू है। अगला क्वेश्चन, कौन सी झारखंड की चित्रकला शैली है? यह बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यह है जादूपतिया। जादूपतिया झारखंड की चित्रकला शैली है। अगला क्वेश्चन, झारखंड की प्रति व्यक्ति आय कितनी है? बहुत important, very very important question कि झारखंड की एट प्रेजेंट टाइम में प्रति व्यक्ति आय कितनी है। तो वर्तमान समय में झारखंड की प्रति व्यक्ति आय तैंतीस हजार दो सौ साठ रुपया है। वर्तमान समय का बात बता रही है, वार्षिक है, है ना। अगला क्वेश्चन, झारखंड भारत के किस भाग में स्थित है? तो झारखंड जो है भारत के उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है। अगला क्वेश्चन और आज का वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, झारखंड की आकृति कैसी है? तो झारखंड की आकृति चतुर्भुजाकार की है, ठीक है, ये चतुर्भुजा आकार की है। तो मेरे प्यारे साथियों, आज हम लोग 20 क्वेश्चन को डिस्कशन किए। अगला वीडियो आप लोगों को जल्द ही मिलेगा, उसमें हम लोग नेक्स्ट 20 क्वेश्चन को डिस्कशन करेंगे। इस प्रकार से 20, 30, 50 इस प्रकार से हम लोग पूरा झारखंड के जीके को कवर करेंगे और ऐसा जीके को हम लोग पढ़ेंगे ताकि झारखंड से अगर रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आए तो बहुत अच्छा हम लोग उसको डिस्कशन करेंगे और झारखंड का एक भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं हम लोगों से, ठीक है, किसी भी एग्जाम में, भले वह स्टेट लेवल का हो या फिर पूरा भारत वर्ष का जो भी एग्जाम हो, लेकिन एसएससी रेलवे का कोई एग्जाम हो या फिर jpsc हो या यहाँ तक यूपीएससी हो, तो झारखंड से अगर प्रश्न आएगा तो इससे बाहर नहीं आएगा। इसलिए मेरे प्यारे साथियों, जो भी हम वीडियो बना रहे हैं इसको आप लोग सीरियली देखिए, एक भी वीडियो को स्किप मत कीजिए, एक भी वीडियो को स्किप मत कीजिए, सारे वीडियो को देखिए और इसको मैक्सिमम शेयर कीजिए। मेरे प्यारे साथियों, आप लोगों को अगला वीडियो जल्दी मिलेगा, तब तक आप लोग घर में रहें, आप लोग अपना प्रिपरेशन को और मजबूत बनाते रहें, ठीक है। तो आप लोगों को अगला वीडियो जल्दी मिलेगा, तब तक के लिए धन्यवाद।